जैहिंद दोस्तों स्वागा थे आपका हमारी यूट्यूब चैनल में आज की वीडियो में हम लेकर आए हैं आपके लिए हाँ पर हिंदी साहिती के बहुत ही मात्वण कॉस्चन आंसर तो वीडियो को पूरा अवस्य देखें अगर आप चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैन ने किया है भगवान दीन ने मिस्र बंदू पदमसें या जारी परसाथ दोबेदी तो हिंदी साहित में तुल्लाइंत्मक अलूचिना का जो सुभार में क्या है है तो पदमसें सर्मा विकल्ब नबर बी आप कहां पर सही आंसर है question number 103 पूँचा है कि मनु ब्यज्यानिक आलूचिना के मूल में है क्या है यह आपके लिए 103 का सही answer बताना है तो question number 103 का right answer बताईए चार विकल्प आपके यहाँ पर दिये गए है महत्यपूल question पूँचा गया है और आपका यहाँ पर जो सही answer होगा वह क्या होगा तो ब्यक्तिक चिंतन आपके यहाँ पर सही answer होगा विकल्प number D right answer है आपका यह question आपके किसी ना किसी एक्जाम में जरूप पूँचे गए है PGT, TGT, GIC में महत्यपूल यह आपकी question है यहाँ पर question number आपका यहाँ पर जो अंगला दिया गया है question number 104 वह क्या दिया गया है यहाँ पर देख लेते हैं यह है आपका question number 104 इलियट का मूर्त विधान भारत्य का विशास्त्र के किस तत्तों से तुलनिये है साधारनी करन से विभाबन वियापार या विभाबन वियापार या रीती या प्रितिवा तो question number 104 का आपके लिए answer बताना है यहाँ साधारनी करन की सही वियाप्या क्या होगी यहाँ पर यह बताना है आपके लिए यह आपकी यहाँ पर चार विधानी करना है तो आपका D राइट आंसर है यहां पर कि साधान्य करण बहब्यापार हैं जिसके दोरा कापिस रष्टी में कभी निर्मित पात्रे व्यक्ति विशिस ना बनकर सामन्य बन जाती हैं तो यह जो है आपका हैं पर सही आंसर विकल्प नंबर डी आपका हैं पर सही आंसर है विलकुल सही question नंबर आपका 106 यह बिचारों से युक्त है तो यह आपका जिया इस MPGT में पूछा गया question है 2015 में और आपका यहाँ पर सही answer है उच्छे भावों एबं बिचारों से युक्त आपका यह उन्नत मना का अर्थ होगा तो इस परकार D आपका यहाँ पर सही answer है अंगला question क्या पूछा यहाँ है देखिए अंगला question है आपका यहाँ पर यह दिपी मैं खुद उर्दू का बड़ा पक्षपाती हूं लेकिर मेरे विचार में हिंदी को विभासा या बोली कहना उचित नहीं है यह कथन बताना है यह कथन किसका है तो बताईए यहाँ पर स्विप्रसा से तारी आपका यहाँ पर सी आंसर है एक सो साथ का आपका यहाँ पर सही आंसर है अंगला question क्या पूंचा रहा करते थे रामचन सुकल महावीर पर साद दुबेदी या गोबिंद नारायन मिस्र या चंदधर सर्मा गोलेरी तो वान या दंडी और दंडी जो है इनके ध्यान में रहते थे तो आप कहा है पर सही आंसर है क्या हो का राइट आंसर कॉस्चन नमबर 108 का सी गोबिंद नार मिस्र यानि की विकल्प नमबर सी आप कहां पर सही आंसर है अंगला कॉस्चन क्या पूँचा क्या है तो अंगला कॉस्चन यहां पर देख लेते हैं देखिए यह रहा आपका अंगला कॉस्चन कॉस्चन नमबर 109 आप सी यहां पर पूँचा है कि कभीता मनुस्ति को स्व है तो आपका सही आंसर है आचार रामचन सुकल आपके यहां पर सही आंसर है बिलकुल सही आचार रामचन सुकल आपका राइट आंसर है 110, कवीथा आपने मूल रूप में जीवन की आलोचना है यह किस ने कहा है यह किस ने कहा है यह आपके लिए यहाँ पर बताना है तो आपका सही आंसर क्या होगा यह आप बताई आपर महत्त्पोंड question आपसे यहां पर पूँचा गया है तो मूल रूप से कभीता मूल रूप से में जीवन क्या लोचना है यह जो कहा है किसने कहा है तो आपका सही answer मेथ्यू अर्नॉल्ड आपका यहां पर सही answer है question number 111 पूँचा है कभीता हमारे परिपूर्ण चड़ों की बाणी है यह किसने कहा है यह आपकी महत्तुपूर्ण question है तो बताइए क्या होगा इसका सही answer महत्तुपूर्ण question पूँचा क्या है कभीता कभीता हमारे परिपूर्ण चड़ों की बाणी है यह जो किसने कहा है निराला प्रसाद महादेवी बर्मा या पंत तो पंत आपका यहां पर सही आंसर होगा पंत जिन्हों ने बताया है उनका यहां पर सही आंसर है बिल्कुल सही राइट आंसर बताया आप लोग ने अंगला कॉस्चेन क्यों बढ़ते हैं अंगला कॉस्चेन क्या पूंचा गया है तो देख लेते हैं यहां पर आपका जो अंगला question है question number 112 आपसे यहां पर क्या पूंचा गया है तो 112 question आपसे पूंचा गया है कि सर्वोत्तम सब्द अपनी सर्वोत्तम क्रम में कवीता होती है किसने कहा है सर्वोत्तम सब्द अपनी सर्वोत्तम क्रम में कवीता होती है किस ने कहा है तो question number 112 का आपका जो सही answer है कि ये जो कहा है भै किस ने कहा है तो आपका सही answer है कॉलरिज कॉलरिज ने कहा है विकल्प नंबर सी आपके हैं पर सही answer है question number 113 पूचा है हमारे सबसे मदरगान भी हैं जिसमें विबाद पूर्ण भाव व्यक्ते किये जाते हैं question number 113 और 113 का right answer है आपका विकल्प नंबर एक यानकी Sally आपका है यहाँ पर सही answer है question number 114 कि आप पूचा है आलोचना को कला की सजगता किसने कहा है आलोचना को कला की सजगता तो किसने कहा है यह आपके लिए बताना है तो आपके यहाँ पर जो सही answer है question number 114 का वै आपके यहाँ पर right answer 114 का विकल्प नंबर एक हैं आपका right answer है Middleton Maree आपके यहाँ पर सही answer विकल्प नंबर एक अंगला कॉस्चर है चिंता एक है बाक्यांस में विक्तिस्तान की पूर्ती है तू सही सब्द चुनना है चिंता एक खालिस्तान है यहाँ पर इस बाक्य में आपके लिए बताना है क्या होगा तो आपका राइट आंसर है चिंता एक है रोग ब्याधी कष्ट या आधी तो आधी आपका right answer विकल्प number D आपका सही answer होगा मानसिक पीणा की संग्या है आधी आधी है यह आपके लिए आध रखना है सारेक पीणा को ब्यादिक आती है और चिंता एक मानसिक पीणा है कश्ट प्रहसारेक होता है अंगला question यहाँ पर क्या पूंचा गया है तो question number A आपका 11 पूंचा गया है इनकी सी विसुद्ध सरस इवं सक्ति सालनी ब्रजवासा लखने में और कोई कभी समर्थ नहीं हुआ है आचा रामचंद सुकल ने किस कभी के बारे में ए टिपड़ी किस ने की है शुकल जी ने की है तो कैसे कभी के बारे में की है देव घनानंद ठाक और या इन मैंसी कोई नहीं तो आपका सही आंसर है घनानंद घनानंद के बारे में एट पडिकी है आचा रामचंद सुकल जी ने अंगला कॉस्चन क्या पूंचा क्या है तो अंगला कॉस्चन आपसी आपर पूंचा क्या है कि प्रेंस ऑफ बेल्स की भारत यात्रा का बिस्तरत और ब्योरे बार बंडन यवराज की यात्रा सीर्षक्ष की किसने किया है तो यह जो किया है यवराज की यात्रा सीर्षक्ष की क्या है सत्य देवपरी ब्राजक ने मौलवी महिस प्रसाद भगवान दीन दुबे या चंडी प्रसाद सेहने तो यह जो किया है बंडन ये किस क्या है चंडी पिर साथ आप कहां पर राइट आंसर विकल्प नमबर C आप कहां पर राइट आंसर बिल्कुल सही विकल्प नमबर C राइट आंसर है अंगले कौशन हिंदी में स्वचंदता बाद का कभी कौन कहा जाता है हरियोद सिरिधर पाठक राम निश्तर पाठी बिल्कुल सही तो यह आपके लिए याद रखना है अंगला कौश्चन क्या पूचा क्या है तो अंगला कौश्चन आपका यहां पर आपका कौश्चन नमबर 119 119 क्या पूच्चा क्या है यहां पर देख लेते हैं कौश्चन नमबर 119 को देखिए यहां पर तो question number आपका यहां पर है 119 और 119 का आपका जो सही answer है तो वह आपका आचार राम चन्सुकल विकल्प नंबर आपका C यहां पर right answer है विकल्प नंबर C जोनों ने बताया है उनका सही answer है स्वचंदताबाद की विशेषता नहीं है देखिए नहीं पूचा है आपसे यहां पर पिरकिर्टी पर्वेक्षण कथा गीत प्रियोग प्रयम चित्रन विरजवासा में रचिना तो question number 120 का सही answer बताना है स्वचंदताबाद की विशेषता नहीं है तो 120 का आपका राइट answer है नहीं है पूचा है तो विरजवासा में रचिना यह जो है आपका सही answer होगा अंगल यहाँ पर question number 121 में right answer बताना है तो बहुए कौन सा कतन है जो स्वचंदताबाद की विशेषता नहीं है तो question number 121 का आपका जो सही answer है बहुए आपका यहाँ पर right answer 121 का विकल्प number B यानि कि कल्पना व्यापार का महत्त तो यह जो है आपका सही answer होगा विकल्प number B right answer है question गीत की प्रिशिद्द उन्नायक कभी है नवगीत की बताना है तो नवगीत की उन्नायक कभी यहाँ पर कौन है तो question number 122 का सही answer बताना है एक 122 का आपका जो right answer है बीरेंद में सभवानी परसाद में सर्दोसियन्त कुमार या सर्विस और ज्याल सक्सियाना तो आपका सही answer ह बीरेंदर में सर्य यानिकी विकल्प नमबर एक आपका हैं पर right answer है बीरेंदर में सर्य अंगले question क्या पूंचा क्या है? तो अंगले question आपसे यहाँ पर पूंचा क्या है? हिंदी के काप विभासा परक समीख चक का नाम क्या है विजय देव नारान साही डाक्टर रगुबेंस नेयमी चंदर जैन या रामसरूप चतुरवेदी कॉस्चन नमबर 123 का सही आंसर बताना है तो 123 का आपका जो सही आंसर है वह है आपका यहां पर राइट आंसर विकल नमबर आपका डी राइट आंसर रामसरूप चतुरवेदी आपका यहां पर सही आंसर होगा रामसरूप चतुरवेदी जी को हिंदी के काप विभासा परक सम जपुजी तो question number 124 का सही answer बताना है नानक दर्सन का सारतत्त है तो आपका यहाँ पर 124 का विकल्प number D जपुजी आपका यहाँ पर सही answer है जपुजी जिन्हों ने बताया है उनका सही answer होगा यहाँ पर question number 125 की ओर बढ़ते हैं 125 वा question आपसे यहाँ पर क्या पूछा है तो 125 पर question है तुलसी दास किस दार्सनिक मत की भक्त कभी थे तो अद्वत्यबाद या द्वत्यबाद सुद्धा द्वत्यबाद विसिष्टिता द्वत्यबाद तो question number 125 का सही answer एक question कई वार एक्जामे पूँँचा जा चुका है कि तुलसी दास के दार्सिनिक मत के कभी भक्त थे तो आपका सही आंसर है क्या है अदुवत्य बाद आपका विकल्प नंबर एक यहाँ पर सही आंसर है विकल्प नंबर एक जिनों ने बताया है उनका यहाँ पर सही आंसर है अंगले question क्या पूंचा है अदुवत्य बाद के अनुसार बताना है, question number 126 में, तो आपका यहाँ पर right answer क्या होगा, यह आपका PGT में 2015 question पूँचा था, और जीव और ब्रह्मा एक है इसके अनुसार, अदवत्वाद के अनुसार, अंगला question क्या पूँचा गया है, तो अंगला question आपसे यहाँ पर question number 127 पूँचा है, कि सूची A1 का मिलान सूची 2 से यहाँ पर करना है, तो यहाँ पर देख लेते हैं, यह आपका सूची 1 है, सूची 2 है, तो इसको मिलान करना है, तो यहाँ पर आपकी कूट भी दिये ग 기ए हैं, तो यहाँ पर आप जो है direct answer देख लेती है, पन, यहाँ पर, तो सुद्धा दवत्वा यहां पर आप जो है direct answer देख लेते हैं, यहां पर तो सुद्धा दुधाँत्बाद, तो बल्लबचारि अदुधिवाद, संक्राचारि विश्ष्ट दुध़ाद, रामानूजाचारि दुधिवाद, madhwacauri आपकी सुची यहां पर सुमेलित है तो बिल्कुल सही अंगले कोस्चन क्या पूँचा गया है यहाँ पर देख लेते हैं अंगले कोस्चन है आपका द्वत्त बाद किस आचार द्वारा प्रवर्थ संप्रदा है निम्बारिका चार रामानुजा चारे या विश्णू स्वामी या मधवाचारे तो अब भी प द्वत्त बाद दर्सन की प्रवर्थ तक हैं संक्राचारे वल्लवाचारे मधवाचारे अब शुलू स्वामी तो कॉस्चन नमबर 139 का आंसर बताना है सुच्छी एक को यहाँ पर भी सूची दो से जो है सुमिलित करना है तो यहाँ पर आंगे कि जो विकल्प यहाँ पर यहाँ पर देख लेते हैं क्या है आपका यहाँ पर एक कूट भी देगा है तो आप यहाँ पर डारेक्ट सुची देख लेते हैं यहाँ पर जो सुमिलित है अपनी सुची विस्टित्ता द्वत्त बाद तो इसके हो जाएंगे रामनुज चारे द्वत्त बाद के हो जाएं प्रता है इसमें किसकी उपासना होती थी संकर विष्णु ब्रह्मा या लक्षमी तो question number 131 का सही आंसर बताना है इसमें जो उपासना होती थी वह होती थी किसकी विष्णु जी की विष्णु आपका यहाँ पर सही आंसर है विष्णु जिनों ने बताया है उनका यहाँ पर स गड़ना दासरतना करने अयुद्या प्रिसाद खत्री ने question number 132 का सही answer बताना है 132 का आपका right answer क्या होगा कवीता के लिए बड़ी बोली के पक्ष में आंदुलन की शुरुवात की थी तो एह की थी किसने अयुद्या प्रिसाद खत्री जी आपका यहाँ पर right answer है यह आपका म पश्चमी रंगमंच की स्तापना खालिस्तान में हुई थी तो पश्चमी जो रंगमंच है यहाँ पर पश्चमी स्वारी तो पश्चमी रंगमंच की स्तापना खालिस्तान में हुई थी मुंबई में बंगाल में उज्यन में करनाटक में question number 133 का सही answer आपका यहाँ पर क्य तो विकल्प नमबर C आपके यहां पर सही आंसर है अंगले कॉस्चन है नाटक का अभीनाय रंग मंच के जिस अंगले इस्तान पर होता है उसका नाम क्या है यह आपके लिए बताना है तो नाटक का अभीनाय रंग मंच के जिस अंगले इस्तान पर होता है उसका नाम क्या है रंग पीट है, रंग सीर से ने पत्त है या मत्तवारणी है, तो आपके हैं पर सही आंसर है, यहां पर रंग पीट है, क्या है, रंग पीट या नंबर एक जो आपके हैं पर दिया गया है, यह आपके हैं पर सही आंसर है, देखें, रंग मंच में दो भाग होते हैं, पिछले भाग को रंग सीर से जबकि सबसे आंगे बाले भाग को रंग पीट कहा जाता है इन दोनों की बीच में जाओ निका रहती है और अभिनाय का मुक के स्थल रंग पीट होता है तो अभिनाय का मुक के स्थल क्या होता है यह आद रखना है तो वह होता है रंग पीट कॉस्चिन साल 155 है रंगमंच पर परदे का पीछे कई क्या कहलाता है तो यह आपका महत्लों कॉस्चन है अभ द्रश्टी से ओजल रहता अर्था परदे के पीछे कपा है इस्थान होता है जहां अभी नेता रंगमंज पर आने से पूरो अप्रवक्त वेश भूसाधारण करते हैं तो यह जो भाग होता है यानिकि दर्शकों को यह जो देखता नहीं है यह बाग परदे के पीछे वाला इस्थान होता है तो इसको जो है क्या कहते हैं यह पत्थ कहते हैं तो इस परकार अपनी हाँ पर बहुत ही महत्तुपूर्ण कॉस्चन कम्प्लिट हुए क्या असा लगा यह वीडियो आप कमेंट में जरू बताएं और अगर आप चैनल पर पहली बार आ हैं तो चैनल को सब सब्सक्राइब करने बेल आइकन दबाएं ओल पर क्लिक करें ताकि ओल वीडियो की जानकारी आप क्या तक पहुंचे ज्यादा से ज्यादा वीडियो को सेयर करें और वीडियो को लाइक करना न भूलें तो आज की वीडियो में बस इतना ही सभी के लिए बहुत बहुत धन् अबी के लिए जैहिन